जो updation होता है, round by round, यानि counting जब गणना हो रही होती है, तो हर round पे एक आखड़ा प्रकाशित होता है. उसमें बहुत धील आ गई है, या बहुत धीरे धीरे हो रहा है. यानि हर आधे घंते में वो आखड़ा update नहीं हो रहा है election commission की website पे. ये हमारी complaint थी. हमने दो बड़े सूक्ष मुद्दों पर प्रश्ण उठाया था पहला और अहम मुद्दा था कि हमारे को खबर आई, रिपोर्ट आई, कम्प्लेंट आई हमारे सब प्रादेशिक यूनिट से, इंडिविजुल कॉंस्क्वेंसी से, कैंडिडेट द्वारा कि धाई बजे के बाद, जो अबडेशन होता है, राउंड बाए राउंड, यानि काउंटिंग जब गणना हो रही होती है, तो हर राउंड पे एक आँखड़ा प्रकाशित होता है उसमें बहुत धील आ गई है या बहुत धीरे-धीरे हो रहा है, यानि हर आदे घंटे में वो अबडेट नहीं हो रहा है इलेक्शन कमिशन की वेबसाइट पे, यह हमारी कंप्लेंट थी, दो कंप्लेंट थी, एक तो के संसदियक शेत्र के अनुसार ऐसा कोई अप्डेशन नहीं है, हही नहीं, और दूसरा जो असेंबली सेग्मेंट के अनुसार, राउंड बाए राउंड आता है आखड़ा, व इसको जल्दी होना चाहिए, हमने कोई ऐसे आरोप नहीं लगाया, हमने कहा कि हमको चाहिए एक सीधा आदेश, चुनाव आयोग के केंद्रियस थल से, कि यह जल से जल अपडेट हो, चुनाव आयोग नहीं को बड़े आदर के साथ सुना, और कहा कि जहां तक संसदिय शेत् सकतते हैं, तो यह अपडेशन पहले भी नहीं होता था, अब भी संभव नहीं है, यह आंक्रे आते हैं, असेंबली सेगमेंट वाइस, जो आखडे आते हैं, उनको अपडेट वो तब करते हैं, जब एकस संसदिय शेत्र में, वहां पहले आता है, तो वह पहले हो जाता है, इसने दौनों में समय का थोड़ा अंतर रहता है इस बात को उन्होंने बड़े विस्तार से समझाया कि किसी रूप से वह विलंब नहीं होने देंगे वह आदेश भी देंगे कि जो असेंबली सेग्मेंट के अनुसार उसके आधार पर जो अबडेशन होना चाहिए वो जल से जल हो और मैं समझता हूं का अगर या आदेश तुरंट चला जाया कि कुछ घंटे बचे हैं गणना में तो यह एक प्रकार से हल होगा बड़े एक सौरादे के साथ यह बातचीत हुई और अमने दों को धन्यवाद किया हमको जल से जल अपाइंटमेंट देने के लिए भी एक और मुद्दा है जिसके बारे मेरे दोस्त पोलेंगे मैं अंग्रेजी में संक्षेप में बोल दूँ है। We went to the Election Commission at short notice to convey a concern of ours. It was more a concern, less a complaint. We are very happy that they gave us time at very short notice. They heard us patiently. The main issue was about not updating parliamentary constituency data round by round in terms of votes counted and the results of that round. However, it was clarified that it is done assembly segment wise. As you know these are not assembly elections but the statistics are counted and updated assembly segment wise. So if a parliamentary constituency has averaged seven assemblies then it is done each round in each assembly segment wise. Now the problem was explained to us is that different assembly segments follow different speeds of counting and also of updation. Which is why there is a lack of synchronism for the parliamentary constituency as a whole. In any case the Election Commission has assured us that without all this technicality they are again going to give very strict instructions that counting and updation round wise at the assembly segment level shall be the fastest and the most prompt as possible. We are happy if that happens and I think the matter would be resolved. Only a few hours are left for the elections and we don't want to create unnecessary question marks so long as this direction to immediately a to count fast and b to promptly disclose the counting round for each segment. There is a second issue. My friend will address you on there about Sonipat. 來 punto peace. 陳 investigation side. Hi. If we meet with a government такие discussions together aboutdy, we will answer where all the practicessteps were in disinformation. It will reply with you on the transfer side to the treas him that the prais hole. Go after Don Naimaga, he will answer you on the erkl Self. कहा जा रहा था कि वो EVM बिगड़ गए है और इसलिए वो काउंटिंग नहीं हो पा रही है तो हमको यह बताया गया उन्होंने कहा कि नहीं जहां भी ऐसा होता है तो वो slips की काउंटिंग कर दी जाती है और अगर नहीं भी हुआ हो तो जब अंतर आता है अंतर में जो अंतर आ कर ले, report मांगा ले ताकि कोई sande, ना भचे और वह कि लोग जोंगनों ने हम को यह बात पहँचा ही ती वो संतुष्छ हो झाये तूट्ष्ट。 It's a small thing but an important thing because although only two Boots are involved, two Boots of two constituencies in Sonipat, parliamentary constituency. One is Baroda and the other one is Safiro, and there was some issue there that because the EVMs had developed the fault, the counting could not be done and for that the election commission was kind enough to explain that where this happens we already have instructions we will check once again that the VV patch slips are counted so that the number is updated and you would know that the entire vote has been counted so we have come back fairly satisfied and we are happy that the election commission has cooperated with us in these matters thank you thank you largely largely adiktar और बाकी वो action अभी देंगे आदेश देंगे हाँ answer है yes Sir अभी और भी शिकायते चुनावा एक से की गई है कुछ देर परे शुपिया शेने जीने टुट्र गया कि इस पर हम लोग यह तो हम हम इस संदर्व में इस बात को पहले उठा उठा चुके हैं यह पूरी समस्या बहुत गंभीर लगती है और इस पर सिंग्वी साब ने पहले जब हम यहां आए थी तो पूरी बात को रखा था उन्होंने कुछ स्पश्टी करन हम से मांगा था जो हम समझते हैं कि अब परिस्तितियों में उसको कुछ देना या उस बात को आगे बढ़ाना कोई उचित बात नहीं होगी तो जहां जहां हमारे कोई भी साथी इस संदर्व में गंभीरता पूर्वक इस काम को लेकर आये हम उमीद करते हैं कि उनको सब को संतुष कर दिया गया है जन्यवाद जन्यवाद नेक्यों